नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार में अपराध का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। लोगों में कानून का खौफ नहीं है, प्रशासन का खौफ नहीं है। लोग इस तरह से अपराध कर रहे हैं जैसे किसी जंगल में खुला सांड हो, खुला शेर हो। इस तरह से लोग कमज़ोर लोगों का शिकार कर रहे हैं। ताज़ा उदाहरण ये वीडियो है, इसे देखिए, एक लड़की को किस तरह से बेरहमी से पीटा जा रहा है। इसकी कसूर इतनी भर है कि इसने और इसके परिवार ने अपनी उसके साथ हुई छेड़खानी का विरोध किया था। उसके बाद दबंगों ने इसकी ये गत कर दी। तो देखा है आपने क्या हाल कर दिया दबंगों ने इस लड़की और उसके परिवार का। लाठियां इस तरह बरसाई गई कि देखकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आप अब तक सहम चुके होंगे, ये है बिहार का हाल। लेकिन सरकार सुशासन का दावा करती है, एनडीए की सरकार और ख़ास करके bjp के जो दो उप मुख्यमंत्री हैं वो सुशासन की ढोल इस तरह बजाते हैं जैसे सचमुच बिहार में राम राज हो। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी हैं, इनसे समझते हैं कि ये क्या है। संतोष जी, इतनी विभत्स तस्वीरें आ, आपने भी शायद नहीं देखी होगी कि लोग इस तरह से मतलब कहर बरपा सकते हैं किसी इंसान पर, जानवर की भी इस तरह से पिटाई नहीं की जाती।
देखिए, बिहार ही नहीं पूरे देश की यही स्थिति है। दबंग लोग जहाँ भी हैं, चाहे किसी भी जाति धर्म से हो, जो दबंग हैं, जहाँ जिनकी बहुलता है, जिनकी आबादी है, और वहाँ जो मतलब दबे पिछड़े जो हैं, उनका शोषण अत्याचार हमेशा करते रहते हैं। बहुत लोग आवाज़ नहीं उठाते हैं। महिलाओं के साथ छेड़खानी की घटना आम है, बिहार ही नहीं पूरे देश में आम घटना है। महिलाओं के साथ छेड़खानी की और शोषण की घटनाएं आम है। पहली बात तो कोई महिलाएं डरकर आवाज़ नहीं उठाती हैं, आवाज़ उठाती हैं तो सुनी नहीं जाती है। थाने पहुंचते हैं तो थाना पुलिस एक तो न कार्रवाई करती है, उल्टा महिला को ही दोषी ठहराती है।
आप ये vaishali की घटना हो, muzaffarpur की घटना हो, ऐसी अनेकों घटनाएं हैं। muzaffarpur balikagrihkand ले लीजिए, उसके बाद फिर अभी फिर एक muzaffarpur में अभी जो घटना घटी है, 200 लड़कियों को का शोषण का मामला आया है। तो ऐसी घटनाएं हमेशा होते रहती है और सरकार हो चाहे महिला आयोग हो, बस बयानबाजी और ढिंढोरा पीट कर रह जाती है। अभी जो घटना जो जिसका वीडियो वायरल हो रहा है, उसमें महिला लड़की के साथ छेड़खानी का मामला आया, लड़की के परिजनों ने जब आवाज़ उठाया तो वहाँ दबंगों ने इतनी बेदर्दी से महिला और उसके पूरे परिजनों की पिटाई की, घर में घुसकर पूरा एकदम। तो इसे कहते हैं, मतलब जो बोला जाता है ना, दबंग कहिए, सामंती कहिए, तो मतलब चोरी सीनाजोरी, और इसको सामंती यही कहता है, सामंतवादी विचारधारा कि हम करेंगे, कोई हमको बोले नहीं, बोलोगे तो तुमको मारेंगे, पंचायत से बाहर कर देंगे, तुम्हारी रोटी बंद करवाएंगे।
चोरी और सीना चोरी,
तो ये
लेकिन संतोष जी, ये तो ठीक है, आप कह रहे हैं कि होते रहता है, समाज है, दबंग ऐसे करते रहते हैं, यही शोषण है। लेकिन बिहार में तो सुशासन की सरकार है और सुशासन की सरकार हो, बुलडोजर की सरकार हो, वहाँ ऐसा नहीं होना चाहिए।
देखिए, कहने की सुशासन की सरकार है और बुलडोजर की सरकार है। सब बुलडोजर की सरकार यूपी की बोली जाती है, यूपी सरकार योगी सरकार की, और सुशासन की सरकार बिहार में बोली जाती है। लेकिन सबसे ज़्यादा शोषण और अत्याचार यूपी और बिहार में ही होते हैं। भले मीडिया में खबरें नहीं आते हैं या अभी सोशल मीडिया में खबरें आ जाती है। आप देखते होंगे जहाँ भी मतलब भाजपा की, एनडीए की सरकार होगी तो वहाँ पर मीडिया उन खबरों को दबा देती है, खबरों को नहीं बाहर आने देती है। वो शुक्र मनाइए कि कुछ सोशल मीडिया है, मोबाइल युग आ गया है कि थोड़ी बड़ी बहुत घटनाएं बाहर आ जाती है, जो दिखाई पड़ती हैं, जो जिसके कारण लोग जान पाते हैं। तो ये तो मतलब सरासर बोला जाता है ना, नंगा नाच लोग कर रहे हैं, गांव-गांव में नंगा नाच हो रहा है, लेकिन वो मीडिया में खबरें नहीं आती है, थाना पुलिस में खबरें नहीं जाती है और लीपापोती हो जाती है मामले के। बहुत अगर आगे बढ़ा मामला सोशल मीडिया पर हुआ तो एक दो की गिरफ्तारी हो जाएगी और फिर उस केस को इतना हल्का कर दिया जाता है कि बाद में बेल मिल जाता है, वो बरी होकर फिर उसको शोषण करते हैं और जो बेकसूर लोग होते हैं उनको उल्टा फंसा दिया जाता है, उनके परिजनों को। तो ये आम घटनाएं हैं, इस पर सरकार केवल बयानबाजी करती है कि सुशासन की सरकार है, बुलडोजर की सरकार है, लेकिन सबसे ज़्यादा अत्याचार और शोषित, शोषित कौन है? सबसे ज़्यादा शोषित इसमें दलित और पिछड़े ही हैं।
दलित और पिछड़े वर्ग के लोग ही शोषित हैं। आप पता कीजिएगा तो उसमें भी वही मामला आएगा।
संतोष जी, मेरा एक सवाल है कि क्या आ, ये सवाल मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मतलब सवाल कई लोग को पिंच कर जाएगी कि क्या जंगल राज के टाइम भी इस तरह की तस्वीरें कभी सामने आई थी कि महिलाओं को इस तरह बेदर्दी से लाठियों से पीटा जाए? आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं और lalu yadav के टाइम में भी थे, बिहार से ऐसी तस्वीरें आई थी कोई, क्या याद है कुछ?
देखिए देखिए, जंगल राज ये मीडिया की देन थी। जंगल राज जैसा कुछ नहीं था, मीडिया की देन थी। जो लोग बोलते हैं lalu yadav का पीरियड को जंगल राज कि महिलाएँ शाम के बाद घर से बाहर नहीं निकलती थी, मुख्यमंत्री nitish kumar भी बोलते हैं, चाहे samratchaudhary भी बोलते हैं, तो भाई वही जंगल राज अगर बोलते हैं तो उसी में महिलाएँ दुर्गा पूजा के समय महिलाएँ लड़कियाँ रात भर अकेले पूरा पटना घूमती थी। मजाल है कभी कोई घटना हो। एक एंकर सीजर की घटना एक बार हुई थी, वो भी प्यार मोहब्बत का मामला था, उसको लेकर मीडिया ने बवाल मचाया था। उसके बाद पंद्रह साल के lalu yadav के कार्यकाल में एक भी महिला के साथ कोई घटना घटी हो तो कोई बता दे। छठ पूजा, दीपावली, छठ पूजा में महिलाएँ रात भर अकेले जाती आती है गंगा किनारे, पूरा पटना सजा रहता है, महिलाएँ तीन बजे भोर में पैदल जाती हैं लड़कियाँ। मजाल है कि कोई बता दीजिए घटना, एक आध छिटपुट घटना है पर्सनल हो जो हो उसको हटा दीजिए, तो पूरे बिहार में कहीं कोई घटना नहीं घटती थी। जंगल राज में एक चीज़ जान लीजिए, महिलाओं के साथ घटनाएँ नहीं घटती थी। अपवाद पर्सनल अगर छोड़ दीजिए दो चार घटना, तो महिलाओं के साथ महिलाएँ बहुत ही सेफ रहती थी। महिलाओं पर लोग अपनी माँ बहन की तरह। हाँ, पर्सनली लालू जी के समय में एक ही चीज़ था कि दबंगई का मामला था, वो आपस में मारा पीटी, और उसमें भी कौन लोग शामिल थे? रणवीर सेना कौन था? पांडव गिरोह कौन था?
राजन तिवारी कौन था, भुटकुन शुक्ला कौन था?
मतलब उस उस समय जो जंगल राज बोलते थे तो सारे सामंती लोग थे जो अपना बाहुबल दिखाते थे, गुंडागर्दी करते थे, और उसको जंगल राज बोला जाता था। दलितों पिछड़ों पर अत्याचार करते थे, और जब उनके विरोध में पांडव सेना, रणवीर सेना के विरोध में जब दलित पिछड़े आगे आते थे तो उसको जंगल राज बोला जाता था। तो जंगल राज जैसी कोई बात नहीं थी। उस समय भी हम लोग दो बजे तीन बजे रात में आते थे, ऐसी कोई घटना थी। हाँ, मीडिया ने ऐसा हैवोक क्रिएट कर दिया था बिहार को लेकर के पूरे देश भर में कि लोग बिहार को जंगल राज, जंगल राज। यहाँ तक कि न्यायपालिका जैसी संस्था, न्यायपालिका में टिप्पणी आई थी, लिखित में कहीं नहीं न्यायपालिका में है। आप जान लीजिए एक बात, जंगल राज की बात आप न्यायपालिका की पूरे हिस्ट्री निकाल दीजिएगा lalu yadav को तो कहीं नहीं।
जी जी
कहीं नहीं है लिखित में, न्यायपालिका ने, जजों ने कहीं नहीं किया है। लेकिन बिहार को बदनाम करने की साजिश, लालू प्रसाद को बदनाम करने में, में मीडिया ने बिहार को बदनाम किया है। और गरीब और दलित पिछड़े जब अपनी आवाज़ बुलंद करने लगे तो उसको जंगल राज, उस समय भी दलितों और पिछड़ों का नरसंहार किया गया था। कौन थे भाई? रणवीर सेना के प्रमुख कौन थे? कौन मुखिया एक था? परमेश्वर मुखिया था, जो उसको नंगा नाच वो करते थे।
जी जी।
और उसके मृत्यु के बाद जब पूरा बिहार में जो नंगा नाच किया गया था उसको जंगल राज कहते थे। लालू प्रसाद के समय जंगल राज, हाँ, दलितों पिछड़ों का राज था, वो अपनी आवाज़ बुलंद करने लगे थे। तो यह बात सामंती ताकतों को हजम नहीं हुई और मीडिया में भी जो सामंती ताकतें हैं ज़्यादातर वही लोग हैं, तो उनको भी ये बात हजम नहीं हुई, तो उसको जंगल राज के रूप में तब्दील कर दिया। आज उससे भयावह स्थिति है। आप छोड़ दीजिए जंगल राज को भी, भारत सरकार का क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो भारत सरकार जारी करती है और भारत सरकार का क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का लालू प्रसाद के कार्यकाल का और अभी के कार्यकाल का निकाल दीजिए, उससे ज़्यादा आपराधिक घटनाएं अभी हो रही है, लेकिन मीडिया में कहीं कुछ नहीं है। लालू प्रसाद के राज को जंगल राज, लेकिन अपराध की घटनाएं में उस समय भी उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश अव्वल था,
बिल्कुल बिल्कुल।
बिहार नहीं था।
हम्म, हम्म।
किसी भी घटना में बिहार अव्वल नहीं था और बिहार को बदनाम किया था वही सामंती ताकतों ने, कोई जंगल राज नहीं था। उससे भयावह स्थिति। आज का क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो निकाल लीजिए अभी।
क्या आपको लगता है कि जिस तरह से जो दो उप मुख्यमंत्री हैं vijaysinha और samratchaudhary, कहते हैं कि अपराधी भागे बिहार से नहीं तो फिर उनकी मतलब खैर नहीं, अब इस तस्वीर को देखकर वो क्या बुलडोजर चलाने की बात करेंगे?
अरे भाई, अठारह अठारह वर्षों से तो उन्हीं की सरकार न है, भाजपा एनडीए की सरकार न है, अठारह वर्षों से दो वर्ष हटा दीजिए तो
सत्रह महीने हटा दीजिए।
मतलब लगातार उन्हीं की सरकार है एनडीए की। दिल्ली में दस वर्षों से एनडीए की सरकार है, तो कौन रोक रखा है अपराधियों को बाहर भगाने में? अपराधी तो घर में विराजमान है लोगों के। मतलब बोलने के लिए टीवी और मीडिया में जो भी बोल दें, लेकिन स्थिति बहुत ही भयावह होती जा रही है। मतलब नंगा नाच हो रहा है। मतलब जो स्थिति है, मारपीट की घटनाएं आप देख रहे हैं महिलाओं के साथ किस तरह की हो रही है। आप बताइए ना भाई, muzaffarpur balikagrihkand में क्या हुआ? लड़कियों को मारकर दफन कर दिया गया था, किसके शासन में हुआ भाई? लड़कियों को हड्डी निकाला गया खोद करके balikagrihkand में, क्या हुआ उसमें आज तक? जो संचालक थे उसको सजा हुई, बाकी लोग सारे बरी हैं। कौन आईएएस अधिकारी वहां जाते थे? कौन बड़े नेता नहीं गए वहां? किसी पर हुई क्या कार्रवाई?
अभी फिर 200 लड़कियों का शोषण का मामला आया है। 200 लड़कियों को नौकरी का झांसा देकर muzaffarpur में ही कंपनी बना करके उनका बलात्कार किया गया, उनको प्रेग्नेंट किया गया, उनसे शादी की गई, ऐसे 200 लड़कियों का मामला आया है। कौन दोषी है? ये जंगल राज नहीं तो क्या है? क्या लालू प्रसाद के राज में कभी ऐसी घटनाएं हुई थी क्या? muzaffarpur balikagrihkand लड़कियों को दफना दिया गया था क्या? है क्या 200 लड़कियों का यौन शोषण हो रहा था क्या? तो ये चीज़ है। लेकिन अभी मीडिया, आप नेशनल मीडिया कुछ भी देख लीजिए, नहीं बिहार को बदनाम करने की बात होगी। अभी पेपर हर चीज़ में बिहार को बदनाम करने की बात होती है।
बिल्कुल, तो बिहार में जंगल राज नाम की कोई चीज़ नहीं थी। जंगल राज जैसा अपराध आज हो रहा है। जंगल राज जिसे कहा जाता था वो कुछ उसी तरह से था कि जब दलित पिछड़े अपने ऊपर अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाते थे तो उसे जंगल राज कह दिया जाता था। ये कुछ उसी तरह से है कि तू करे तो रासलीला और हम करें तो कैरेक्टर ढीला। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार जरूर दें। धन्यवाद।